दोस्तों रिसेंटली मैं ट्रैवल कर रही थी और ट्रैवल करते करते मुझे काफ़ी सारे लोगों से पता चला कि INDIGO Airlines इस वक्त काफ़ी सारी हायरिंग्स जो है वो लेकर के आई है। ये हायरिंग मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट के लिए है और इंडिया की काफ़ी सारी लोकेशंस पर है। तो काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मैंने वहाँ से लोगों से गैदर्ड करी और ये वीडियो मैं आप तक पहुँचा रही हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कौन कौन सी पोस्ट पर INDIGO Airlines आप सभी के लिए हायरिंग लेकर के आई है, किस तरह से आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, इन सब चीज़ों के बारे में पूरी जानकारी आज मैं आपको देने वाली हूँ इस वीडियो में। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना और बेल आइकन को भी दबा देना। So friends let's get started. So friends आप मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने आप सभी के सामने इंडिगो की ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो ओपन अप की है। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उनको बता दूं कि जो भी अपॉर्चुनिटी INDIGO Airlines में आती है ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ज़रूर पोस्ट होती है। काफ़ी सारी वैकेंसी थर्ड पार्टी के थ्रू भी आती है, तो उसके लिए आपको खुद ही थर्ड पार्टी से बातचीत करनी होगी। तो यहाँ पर कोई चार्जेस, कोई फीस नहीं होते, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट की वैकेंसीज हो, वो सभी की सभी आपको यहाँ पर दिखाई दी जाएगी। बहुत सारी वेबसाइट गाइस फेक भी रहती हैं, तो अगर आप ट्रस्टेड वेबसाइट पर जाना चाहते हैं तो मैं आप सभी के लिए रेगुलर बेसिस पर jobnow247.in की ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑलरेडी पोस्ट कर देती हूँ हर महीने की हायरिंग। तो आपको गूगल पर टाइप करना है www.jobnow247.in। आप इस वेबसाइट पर आएंगे, आपको इंडिगो की हर महीने यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटी एक ना एक दिखाई दे ही जाएगी। आपको इसको रीड करना होता है और जो वहाँ से आपको अप्लाई लिंक मिलता है वही है वेरीफाइड वेबसाइट। आप डायरेक्टली गूगल पर सर्च आउट करके आते हैं तो मुझे नहीं पता किस वेबसाइट पर पहुंचेंगे, लेकिन jobnow247.in पर जो वेबसाइट दी रहती है यहाँ पर तो किसी तरीके की कोई चार्ज, कोई फीस नहीं रहती है। तो आप गूगल पर सिंपली टाइप कीजिए, यहाँ पर रीड कीजिए इस वैकेंसी को और उसके बाद यहाँ अप्लाई कर दीजिए। देखिए इंडिगो काफ़ी सारे डिपार्टमेंट में आप सभी के लिए हायरिंग्स लेकर के आते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये डिपार्टमेंट्स भी हैं, यहाँ पर आप नो मोर के बटन पर क्लिक करके चेकआउट कर सकते हैं कि कौन-कौन से डिपार्टमेंट में INDIGO Airlines जो है वैकेंसी लेकर के आती है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको बता देती हूँ, airport operation and customer service में बहुत सारी ओपनिंग INDIGO Airlines आपके लिए लेकर के आती है। आपको ज़्यादातर जो लोग दिखाई देंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ लोग बैगेज में काम कर रहे हैं, कुछ लोग वहाँ पर काम कर रहे हैं जहाँ पर जो फ्लाइट है उसके नीचे, कुछ लोग फ्लाइट रैंप पे काम कर रहे हैं। तो ये सारे के सारे ना airport operation and customer service में आते हैं। ज़्यादातर जो अपॉर्चुनिटी इंडिगो में आती है ये इसी प्रोफाइल्स में आती है, जिसमें क्वालिफिकेशन अप्लाई करने के लिए भी बहुत ही मिनिमम चाहिए होती है। फ्रेशर एंड एक्सपीरियंस दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आप देख सकते हैं कार्गो ऑपरेशंस में बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आती है।
इनके इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में भी काफ़ी सारी वैकेंसीज रेगुलर बेसिस पर आती आती है, लेकिन एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड रहता है। ठीक है, इसके बाद फ़्लाइट ऑपरेशंस में भी देख सकते हैं। फ़्लाइट ऑपरेशंस में आपको पता ही है ज़्यादातर जो वैकेंसीज होती हैं ये आपकी पायलट की होती हैं। देन इसके बाद इन फ्लाइट सर्विसेज में एयर होस्टेस की काफ़ी सारी वैकेंसीज आती हैं। एयर होस्टेस की जो वैकेंसीज आती हैं गाइस, यहाँ पर इनके लिए हायरिंग इवेंट्स चलते हैं, जिसके बारे में आगे चल कर के भी मैं आपको जानकारी देने वाली हूँ। ठीक है, देन एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट है, कमर्शियल डिपार्टमेंट है। कमर्शियल डिपार्टमेंट में वो लोग यहाँ पर काम करते हैं जो कि ऑफिस में रह कर के काम करते हैं, एयरपोर्ट नहीं जाते। इनका जो ऑफिस है, हेडक्वार्टर है, वहीं पर बैठ कर के काम करते हैं। कॉर्पोरेट अफेयर्स में भी काफ़ी सारी वैकेंसीज आती हैं और इसके बाद आप देख सकते हैं फिनेंस, फ्लाइट सेफ्टी, एचआर, इसके बाद ट्रेनिंग्स, लीगल और अदर डिपार्टमेंट में भी यहाँ पर वैकेंसीज आती हैं। जो एयरपोर्ट पर अपॉर्चुनिटी आती हैं गाइस, वो आपको ज़्यादातर इन्हीं चार लेवल पर दिखेंगी: airport operation, cargo, engineer, flight operation and in flight services. ठीक है, अब बात हम करेंगे कि कौन-कौन सी वैकेंसी इस वक्त INDIGO Airlines में चल रही है। तो सिंपली आपको यहाँ पर देखिए सर्च एंड अप्लाई का बटन दिखाई दे रहा है, मैं आपको मार्क करके भी दिखा देती हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरीके से सेम पैनल जो है आपके सामने ओपन अप होकर के आ जाएगा। अब सर्च जॉब के बटन पर दोबारा से क्लिक कीजिए। जो भी अपॉर्चुनिटी रिसेंटली यहाँ पर पोस्ट हुई है वो सभी की सभी आपके सामने ओपन अप होकर के आ जाएंगी। आप देखिए कितनी सारी वैकेंसी लेटेस्ट पोस्ट हुई हैं। आप उन वैकेंसी के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं जो कि छः या सात दिन पहले आई है। ये इनका फर्स्ट पेज है। यहाँ पर देखिए सेकंड पेज है, यहाँ पर मैं क्लिक कर देती हूँ। सेकंड पेज पर भी आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर दिखाई देंगी जो कि इस मंथ आई है और अभी अभी आई है। ठीक है, ये देखिए सारी की सारी वैकेंसी चौबीस तारीख को पोस्ट हुई है। थर्ड पेज पर भी हम चलते हैं। थर्ड पेज पर भी आपको रीसेंट जॉब ओपनिंग दिख जाएगी। तो आप यहाँ पर उन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कीजिए जो कि रीसेंट यहाँ पर आई है, मतलब अभी अभी यहाँ पर आई है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं वापस से चलती हूँ फर्स्ट पेज पर, आपको बताती हूँ कि कौन कौन सी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर आपको कौन कौन सी प्रोफाइल्स पर दिखाई देंगी। तो ये देखिए कार्गो ऑपरेशंस की वैकेंसी है, ग्रोथ मैनेजर की वैकेंसी है, लीड डेटा गवर्नेंस की वैकेंसी है, कंसल्टेंट की वैकेंसी है, बिजनेस डेवलपमेंट मैनेजर की है। ऐसी कई सारी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। अब देखिए, अब आपको जानना है कि इस वैकेंसी में आपको क्या काम करना है। तो देखिए एग्जीक्यूटिव सिक्योरिटी की एक वैकेंसी है, मैंने यहाँ पर क्लिक कर लिया। ठीक है, जो भी इंफॉर्मेशन इस वैकेंसी के बारे में दी गई होगी वो वहाँ पर क्लिक करने के बाद ही आपको दिखाई देगी। ठीक है, तो अब जैसे कि ये वैकेंसी है सिक्योरिटी की, एग्जीक्यूटिव सिक्योरिटी की ये वैकेंसी जो है ना, ये airport operation and customer service की प्रोफाइल पर आती है। जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, जितने भी लोग हैं जो कि ग्राउंड पे काम करते हैं, चाहे वो टिकट बुक करना या चाहे वो टिकट को चेक करना, बैगेजेस लोड करना, ये सारे लोग जो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये सारे के सारे airport operation and customer service में काम करते हैं। तो यहाँ पर एक प्रोफाइल है जो कि है सिक्योरिटी की, जिसमें आपको देखना होता है कि जितने भी ऑपरेशंस हैं वो सही से ऑपरेट हो रहे हैं या नहीं, जिस लेवल पर आप कर रहे हैं वो ठीक से काम कर रहा है या नहीं, ठीक है। तो वही काम आपको यहाँ पर करना है। ये जो अपॉर्चुनिटी है, इस अपॉर्चुनिटी का जो ऑब्जेक्टिव है वो है सेफ ऑपरेशंस। जो भी ऑपरेशंस हो रहे हैं वो सेफली हो, पंक्चुअलिटी में हो, जितने भी पैसेंजर्स आते हैं वो प्रॉपर टाइमिंग पर जो है क्राफ्ट में चढ़ जाएं और लैंडिंग भी है वो प्रॉपर टाइम पर हो। साथ ही साथ customer satisfaction, team efficiency, cost control और उसके बाद साथ ही साथ गुड वर्किंग एटमॉस्फेयर। इस ऑब्जेक्टिव के लिए आपको काम करना है। क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो भी आपको यहाँ पर दी गई है। सारी जानकारी ना दोस्तों यहाँ पर आपको दी गई है, ठीक है। तो आप यहाँ पर सिंपली इस तरीके से हर एक जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में रीड आउट कर सकते हैं। फिर उसके बाद अगर आपको जो अपॉर्चुनिटी आपके लिए सूटेबल रहती है उसके साइड में ही आपको अप्लाई नाउ का बटन दिया होगा, वहाँ पर आप जब क्लिक करेंगे तो आप इनके अप्लाई फॉर्म पर पहुंच जाएंगे। अब इस फॉर्म को भरने के लिए कोई फीस नहीं होती, कोई चार्जेस नहीं होते, hundred percent free of cost आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़र हैं तो आप अपना अकाउंट बना करके भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस ये काफ़ी सारी वैकेंसीज हैं जो कि इंडिगो में आई हैं। अब यहाँ पर डायरेक्ट हायरिंग इवेंट्स भी चलते हैं जो कि एयर होस्टेस के लिए चलते हैं, तो उसका लिंक भी आपको jobnow247.in की ऑफिशियल वेबसाइट से मिल जाएगा, तो आप उसको भी देख लीजिए। देखिए कितने सारे हायरिंग इवेंट्स हैं जो कि एयर होस्टेस के लिए चल रहे हैं, तो आप यहाँ पर चेकआउट कीजिए। फरवरी मंथ का भी कैलेंडर आ चुका है आप सभी के लिए, साथ ही साथ जनवरी के जो एक दो दिन बचे हैं उसका भी कैलेंडर आपके लिए यहाँ पर पोस्ट हो चुका है। तो गाइस चेकआउट कीजिए कि कितनी सारी जगहों पर जो है आप सभी के लिए यहाँ पर हायरिंग इवेंट चल रहे हैं। पच्चीस तारीख को एक कस्टमर सर्विस के लिए कंसल्टेंट की प्रोफाइल पर हायरिंग इवेंट है जो कि आपका गुड़गांव में होने वाला है। इसके साथ साथ सारे हायरिंग इवेंट्स ना आपको यहीं पर ही दिख जाएंगे। तो गाइस आप चेकआउट कीजिए, कीजिए काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटी इंडिगो में आई है। और गाइस मैं आपको बताना चाहूँगी कि बहुत सारी ग्राउंड लेवल की इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी के लिए airport से रिलेटेड लेकर के आने वाली हूँ, तो बने रहिएगा आप अपने नए चैनल jobnow247 Live पर। और हाँ, इसी तरीके की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलना। मिलेंगे फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much and bye bye.